क्या कोरोना सच्मुच एक नई बीमारी है? आज पूरी दुनिया भर में लगबग 2,46,000 लोग कोरोना से पीडित हैं जिसमें से 10,000 लोग की मौत हो चुकी है और बात अगर हमारे भारत की की जाए तो यहाँ पर 1955 लोग इससे पीडित हैं जिसमें से 4 लोग मर चुके हैं मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि यह तीसरी बार है जब कोरोना का कहर हुआ है पहली बार इसकी पहचान 2003 में हुई साल 2002 में चीन में पहला इंसान इससे संक्रमित हुआ था साल 2002 से 2003 में लगभग साड़े 600 लोगों की मौत हुई थी माना जाता है कि यह बिल्लियों द्वारा इंसानों में उस समय फैला था यह भी एक कोरोना जैसा ही था मगर यह कमजोर था जिसके कानिया तुरंत खत्म हो गया दूसरी बार इसे 2012 में सावधी अरब में देखा गया इससे 800 से अधिक लोगों की जान गई थी यह वहाँ पर उठो के जरिये इंसानों में फैला था यह वाइरस पहले वाइरस के मुकाबले ज्यादा सकती साली था मगर यह भी खत्म हो गया और तीसरी बार यह 2019 के दिसंबर में चीन के वुहान सहर में आया जो वहाँ पर सी फूट से फैला और आपको इसके बारे में तो पता ही होगा कि यह कितना सक्कति साली और खतरनाक है और अबी तक इसका इलाज भी नहीं ढूंडा जा सका है कोरोणा वाעरस जूने टिक है जिसका अर्थ है कि वे जानवरों और इंसानों के बीच संचारित होते है क्या कोरोना ठीक होने के बाद दोबारा हो सकता है विज्ञान कहता है कि एक बर किसी वय्रस का संक्रमन होने के बाद इनसानी सrzyः की रोख प्रती रोधक शकती उस वयर GU से मुलास सीख जाती है इसलिए कि अगर आप एक बार कोरोना से लड़कर जीत गए तो यह आपका कुछ भी उखाड़ नहीं सकता अज करता हूं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर पसंद आया तो इसे अपना वह मूले लाइक जोड़ दे अगर आपको ऐसे और वीडियो देखने हैं तो हम मिलते हैं नियो वीडियो में तब तक के लिए जय धर्तीमा